तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ samsung galaxy कमाल की एक आपको हिडन सेटिंग बताने वाला हूँ, जो कि बहुत यूजफुल और बहुत काम की सेटिंग है। इस सेटिंग से थ्रू आप अपने डेटा को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट कर पाएंगे। क्या ये सेटिंग है, कहाँ ये मिलेगी, सब आपको आगे बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को Subscribe कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा देना ताकि ऐसी नई अपडेट है सबसे पहले आपको मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक भी फॉलो कर लेना। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ samsung galaxy का कमाल का एक हिडन सेटिंग या हिडन फीचर बताने वाला हूँ। तो उसके लिए करना क्या, आपको जाना अपने मोबाइल की हिडन सेटिंग या आपको जाना अपने मोबाइल की सेटिंग के अंदर। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर बैटरी एंड डिवाइस के सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में। सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में जाने के बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर मोर सिक्योरिटी सेटिंग, वहाँ जाना है। वहाँ जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा Enhanced Data Protection, जो कि बहुत ही काम का ये फीचर है। जैसे ही आप उसको ऑन करेंगे तो आपको यहाँ पर सबसे पहले दो ऐप अपडेट करने को बोलेगा, एक तो samsung की क्लाउड ऐप और एक आपको नॉक सिक्योरिटी का अपडेट करने को बोलेगा। तो आप वहाँ पर जाके उसको अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद बाय डिफॉल्ट ये बंद रहता है, तो आपको इसको कर लेना है यहाँ पर ऑन। अब इस फीचर का काम क्या है उसके बारे में बताऊँ तो दोस्तों ये फीचर क्या काम करता है, प्रोटेक्ट, जैसा कि आपको बताऊं दोस्तों इस फीचर का काम यह है, protect your cloud data with end to end encrypted, so only your trusted device can access it. That why even Samsung cloud get hack, no one but you can access your data. तो अगर आप samsung क्लाउड में अपना डेटा को वहां पर सेव करके रखा है या अपने बैकअप को वहां पर सेव करके रखा है, तो इसको ऑन करने से क्या होगा, इवन samsung क्लाउड ऐप वाले भी उसको डेटा को नहीं देख पाएगा। दोस्तों जैसा कि आपने बताया, यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि अगर इस डेटा को अगर आपने इसको ऑन कर दिया तो इसके बाद ना कि samsung क्लाउड वाले ना ही आपका कोई भी इसको एक्सेस कर पाएगा। अगर कोई samsung क्लाउड को भी हैक कर लेगा ना तो भी आपको डेटा को वहाँ पर हैक नहीं कर पाएगा। तो प्राइवेसी के हिसाब से बहुत ही शानदार फीचर है। ये क्या करेगा, आपके जो बैकअप है ना उसको एंड टू एंड इनक्रिप्टेड करेगा और वो सिर्फ आपकी ट्रस्टेड डिवाइस ही उसको यूज़ कर सकती है, दूसरा इसको नहीं देख सकता। तो उसको आपको यूज़ करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर जाना है, आपको सबसे पहले कर लेना है इनेबल इनक्रप्टेड बैकअप डाटा। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो वो आपसे पूछेगा, आपकी पहले परमिशन मांगेगा, आपको अपने samsung अकाउंट से उसको लॉगिन करना होगा। जैसे ही परमिशन मांगेगा तो फिर आपको बताएगा यहाँ पर क्या होने वाला है, चार चीज़। इससे पहले आपको क्या बताएगा, जैसे कि आप फर्स्ट टाइम इसको ऑन करेंगे ना तो ऑन करने के बाद नीचे एक इनक्रप्टेड डेटा का, तो यहाँ पर इसको ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद आपसे यहाँ पर पूछेगा कि आपको बताएगा कि इन इन चीज़ का डेटा ये यहाँ पर सेव करेगा, कॉल लोगों का, मैसेज का, क्लॉक का, सेटिंग्स का और ऐप्स का। ये आपको दिख रहा होगा, ये सब ऑटोमेटिक यहाँ पर कनेक्टेड हो जाएगा। अगर आप वाईफाई में रहेंगे तो ऑटोमेटिक सारा डेटा आपका इनक्रप्टेड हो जाएगा और आपको यहाँ पर इसको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना, आपके samsung का नाम भी आ रहा होगा। अब जब आप इसको फर्स्ट टाइम लॉगिन करेंगे तो वहाँ पर आपको कीज़ दिखाई देंगी बहुत सारी, तो वो कीज़ आपको यहाँ पर दिख रही होंगी, इस तरह की कीज़ कीज़ दिखाएगा। जैसे कि मैं आपको दिखाऊं, ये कीज़ आपको दिखाएगा। तो आपको ये सारी कीज़ को रिमेंबर करना है और उसको वहाँ पर नेक्स्ट जाना है और सारी की को यहाँ पर एंड करना है एक एक करके। सारे का आपको कहीं फोटो क्लिक कर लेना है और उसके बाद सब डेटा को यहाँ पर डालना है। उसके बाद आपको दूसरी स्क्रीन दिखाई जाएगी जो मेरे पास वहाँ पर दिख रही थी ना, जो मेरे पास आपने देखा होगा, जो ये वाली स्क्रीन आ रही थी ना वो आफ्टर आएगी, जब आप जब तक आप ये कोड एंटर नहीं करेंगे तो वो आपको स्क्रीन नहीं दिखाएगा। तो आपको ये कोड को वहाँ पर एंटर कर लेना है, यहाँ यहाँ पर क्लिक करके ये पूरे कोड को फोटो क्लिक करके यहाँ पर डाल देना है और उसके बाद आपका वहाँ पर चालू हो जाएगा। कैसे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। फाइनली दोस्तों आपको ऐसे पूरे डाल लेना है, डालने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपको बता देगा कि आपका यहाँ पर चेंज हो गया और फर्स्ट टाइम जब आप लॉगिन करेंगे तो पूरी डिटेल आपको फर्स्ट ऐसा डालना होगी, उसके बाद वहाँ पर जाएंगे। और अगर आप यहाँ पर इनक्रप्टेड में जाके देखेंगे तो इन सब चीज़ों का वो वहाँ पर इनक्रप्टेड करेगा। अगर आप देखना चाहें इनक्रप्टेड होता क्या है तो यहाँ पर आपको बता देगा phone call, message history, message enhance message, clock, settings और ऑलवेज ऑन, सारी सेटिंग्स की आपकी क्या करेगा एंड टू एंड इनक्रप्टेड कर लेगा ताकि कोई भी उसको एक्सेस ना कर पाए, इवन आप samsung क्लाउड वाले भी उस डेटा को ना देख पाए। तो डेटा प्रोटेक्शन के लिए बहुत ही शानदार ये फीचर है। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे नए अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को जरूर Subscribe कीजिएगा। तो thank you so much. दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें और आपको लगता है कुछ कमी है मेरी वीडियो में तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम या फेसबुक पे डीएम करके ही पूछ सकते हैं। सबसे जरूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले आपको मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर लेना। तो thank you.